नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करेंगे Nifty and bank Nifty option chain के बारे में। उसको समझने की कोशिश करेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे क्या निफ्टी यहाँ से रेडी है लाइफ टाइम हिट करने के लिए, और अगर लाइफ टाइम हिट करने के लिए रेडी है तो आपको एक बड़ा मोमेंटम देखने को मिल सकता है अगले 2 से 3 ट्रेडिंग सेशन में। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। तो उसके रिगार्डिंग मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट समझाऊंगा, क्यों अब मार्केट यहाँ पे निफ्टी लाइफ टाइम हिट करने के लिए तैयार हो चुका है, वो भी मैं आपको लॉजिकली समझाने की कोशिश करूँगा। तो जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फाइनली दोस्तों, मैं आ गया हूँ ऑप्शन चेन डाटा पे और यहाँ पे हम समझेंगे कि निफ्टी का ऑप्शन चेन डाटा कैसा बना हुआ है और साथ ही साथ अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे कि क्या निफ्टी अब रेडी है लाइफ टाइम हिट करने के लिए, इसको हम समझने की कोशिश करेंगे। बट उससे पहले बात कर लेते हैं मार्केट एट 11 के वीडियो की। मार्केट एट 11 के वीडियो में मैंने आपको क्लियरली बताया था मार्केट गैप अप खुला है, गैप अप खुलने के बाद थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग रहेगी, उसके बाद ही आपको थोड़ा बहुत रिकवरी देखने को मिलेगी। बट इतनी डीप प्रॉफिट बुकिंग आएगी ये मेरे को एक्सपेक्टेशंस नहीं था। और फिर ये जो सेकंड हाफ भी नहीं कह सकते, बिल्कुल क्लोजिंग के टाइम में ये जो मोमेंटम बना है, ये मोमेंटम अब कंफर्मेशन दे रहा है कि आपका निफ्टी लाइफ टाइम हिट करने के लिए तैयार है। और क्यों तैयार है इसके पीछे के मैं कुछ रीज़न आपको बताऊंगा। अभी तक मैं आपको कोई भी हायर साइड पे बाइंग के बारे में नहीं बोल रहा था, बट आज जो क्लोजिंग आई है 18,200, बेसिकली मैं चाहता था 18,200 के ऊपर क्लोजिंग आए, वो अब आ गई है। और जाहिर सी बात है अब 18,200 के ऊपर आ गई है तो 18,000, जिस तरीके से 18,100 को सस्टेन कर रहा था क्लोजिंग बेसिस पे, ऐसी 18,200 को सस्टेन करने की कोशिश करेगा निफ्टी। और अगर 18,200 को सस्टेन करता है तो अब निफ्टी के पास कोई ज़्यादा रेजिस्टेंस नहीं है हायर साइड पे, तो ये ईजिली अब ऊपर की तरफ बड़े मूव देने के लिए तैयार है। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। मतलब अब आपको बाइंग की अपॉर्चुनिटी ढूंढनी चाहिए निफ्टी के अंदर। अभी तक क्या था कि यहाँ पे क्या था, छोटे छोटे रेजिस्टेंस थे, जैसे कि 18,050, 18,110, 18,170, 18,200, ये छोटे छोटे रेजिस्टेंस की वजह से क्या होता था, मोमेंटम नहीं आता था। बट 18,200 के बाद क्या है कि जो रेजिस्टेंस है वो अब आपका होगा 18,250, 250 के बाद कोई रेजिस्टेंस नहीं है, सीधा सीधा 18,350 तक पूरा रास्ता क्लियर है। तो इसके बीच में क्या है, सेलर्स ज़्यादा कोशिश नहीं करेंगे बेचने की, ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। और ये चीज़ बायर को समझ में आ जाएगी कि हाँ, यहाँ से जैसे ही 18,250 निकलेगा तो 18,350 तक का जो पूरी डायरेक्शन है वो बिल्कुल क्लियर है, मार्केट इस निफ्टी इसको टच करने की कोशिश करेगा। और 18,350 के ऊपर निकला तो फिर इसके पास कोई रेजिस्टेंस नहीं है। 18,500 हम कह सकते हैं साइकोलॉजिकल वाला है, बट ये 18,600 को ईजिली टच कर सकता है। ये चीज़ समझ लीजिए। उसके ऊपर सस्टेन करेगा नहीं करेगा ये फ़िलहाल पता नहीं, बट नया लाइफ टाइम हिट ज़रूर कर सकता है निफ्टी। ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। दूसरा लॉजिक यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ कि क्यों अब ये हिट कर सकता है, तो आप देखोगे बैंक निफ्टी ने आज काफ़ी अच्छा सपोर्ट किया है और अपने चैनल से बाहर निकलता हुआ दिखाई दे रहा है। तो जाहिर सी बात है अपने चैनल से बाहर निकल रहा है तो एक अच्छा खासा कंसोलिडेशन के बाद ये इस चैनल से बाहर निकलने की कोशिश कर रहा है। और अगर इसके अंदर मोमेंटम आएगा तो 42,500 इसका टारगेट है, तो 700-800 पॉइंट अगर बैंक निफ्टी चलेगा तो 250 से 300 पॉइंट निफ्टी ईजिली चल सकता है। कौन सा स्टॉक पार्टिसिपेट करेगा अब निफ्टी को ऊपर ले जाने के लिए और बैंक निफ्टी को ऊपर ले जाने के लिए, ये भी मैं आपको बता देता हूँ। HDFC twins में एक अच्छा मोमेंटम आने के चांसेस बहुत ज़्यादा बने हुए हैं। ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। क्यों ध्यान में रखना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। देखो ये है HDFC bank का चार्ट। HDFC bank के चार्ट, बैंक निफ्टी का चार्ट, अगर आप सिमिलरिटी देखोगे, ये देखो ये है बैंक निफ्टी का चार्ट और ये है HDFC bank का चार्ट, ठीक है। बिल्कुल अपने डे लो से रिकवर होके ऊपर आया है और सेम चीज़ आप निफ्टी के चार्ट में भी फॉलो अप देख सकते हो, ठीक है। बिल्कुल डे लो से रिकवर होके ऊपर आया है। दूसरी सिमिलरिटी अगर आपको मैं बताने की कोशिश करूं तो वो आएगी ग्लोबल मार्केट से, ठीक है। तो उसको भी डिस्कस कर लेते हैं, then फिर हम पूरी एनालिसिस को समझेंगे जो कि आपको काफ़ी हद तक पिक्चर क्लियर कर देगी मार्केट की कि अब आपको बाय साइड पे प्ले करना है या फिर सेल साइड पे प्ले करना है, ठीक है। ग्लोबल मार्केट पे चलते हैं तो इंडेक्सेस फ्यूचर्स में मैं जाता हूँ। यहाँ पे अभी आपको देखने को मिलेगा करीब डाउ फ्यूचर 134 पॉइंट ऊपर कामकाज कर रहा है, नैस्डैक फ्यूचर 38 पॉइंट ऊपर कामकाज कर रहा है। अब आप लास्ट ट्रेडिंग सेशन में अगर आप देखोगे तो नैस्डैक में क्या हुआ था, because job data आया था, जॉब डेटा के बाद एक सेलिंग देखने को मिली और सेलिंग के बाद रिकवरी देखने को मिली थी, ठीक है। ये 15 मिनट का टाइम फ्रेम है, ये एक सेलिंग आई और फिर ये डे लो से रिकवरी हुई है। अब ये फॉलो अप है, ठीक है। फॉलो अप में होता क्या है कि मार्केट एक्सटेंड करता है अपनी तेज़ी को, तो डाउ भले कंसोलिडेशन कर सकता है बट नैस्डैक के अंदर मोमेंटम बन सकता है आज और कल के ट्रेडिंग सेशन में, क्योंकि 10 तारीख को यूएस इन्फ्लेशन डाटा आने वाला है। तो अगले 3 दिन यानी आज का दिन, कल का दिन और परसों का दिन, ये 3 दिन में जो नैस्डैक है इसके अंदर अच्छा मूवमेंट बन सकता है। ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। दूसरी चीज़, एक पॉइंट यहाँ पे समझ में आ गया। दूसरा पॉइंट है, आप अगर थोड़ा सा गौर करोगे तो यूरोपियन मार्केट में क्या हुआ है। यूरोपियन मार्केट में अगर आप डैक्स का चार्ट देखोगे ना तो आप देखोगे, थोड़ा सा समझने की कोशिश करना, डैक्स ने देखो ऑलमोस्ट ये अपने ब्रेकआउट लेवल के पास खड़ा हुआ है। और अगर आप थोड़ा सा और गौर करोगे तो जैसे कि मैं आपको डाउ में बता रहा था, तो ये देखो डैक्स में क्या है, ये एक जो डाउनवर्ड ट्रेंड लाइन थी ना, इसका ब्रेकआउट आता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है ना। ये समझ में आ रहा है, ये ब्रेकआउट आता हुआ इसका दिखाई दे रहा है। तो अगर ये इस हाई के ऊपर सस्टेन कर गया आज के ट्रेडिंग सेशन में तो डेफिनेटली यहाँ पे अगले एक हफ्ते में एक अच्छा मोमेंटम बन सकता है खासकर यूरोपियन मार्केट में और यूएस मार्केट में। उसकी मदद से हम निफ्टी को लाइफ टाइम हाई हिट करते हुए देख सकते हैं। ठीक है, ये पॉइंट आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। अगर यहाँ पे मैं आपको 5 आवर्स चार्ट में भी दिखाऊं तो आप देखोगे, देखो कंटिन्यूसली इसने लो से अगर पिछले मतलब देखा जाए तो ये आपकी, ठीक है, आप देख रहे हो कंटिन्यूसली ये क्या कर रहा है, अपना हायर हाई हायर लो का फॉर्मेशन बना रहा है। 5 आवर्स चार्ट की बात कर रहे हैं हम, और 1 ईयर के चार्ट के हिसाब से ये इसका इम्पोर्टेंट लेवल है जिसके आसपास ये ट्रेड कर रहा है। अगर ये आप 13,600 के ऊपर या 13,650 के ऊपर सस्टेन कर जाता है तो फिर एक ब्रेकआउट आएगा और जाहिर सी बात है हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये आपका एक डब्ल्यू पैटर्न का यहाँ पे ब्रेकआउट बनेगा और इसने जो ट्रेंड लाइन है उसको भी यहाँ पे ब्रेक कर दिए। तो एक फॉलो अप बाइंग यहाँ पे बनती दिखाई देगी आपको, जो कि हेल्प करेगी हमारे मार्केट को भी ऊपर सस्टेन करने के लिए। ठीक है, तो आज का ट्रेडिंग सेशन स्पेशली नैस्डैक के लिए काफ़ी अच्छा होना चाहिए एज पर the chart के हिसाब से। ठीक है, अगर हम करेंटली भी देखते हैं तो इंडेक्सेस फ्यूचर्स के हिसाब से यहाँ पे करीब नैस्डैक 40 पॉइंट ऊपर है और डाउ फ्यूचर आपका 135 पॉइंट, SGX Nifty around 18,285 के ऊपर ट्रेड कर रहा है। अब आज और कल अगर दोनों ट्रेडिंग सेशन में यूएस मार्केट अच्छा करता है तो जाहिर सी बात है वेडनेसडे के ट्रेडिंग सेशन में हम अच्छा खासा गैप अप खुल सकते हैं। ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, अब चलते हैं अपने मार्केट पे। अब देखो यहाँ पे आज के ट्रेडिंग सेशन में क्या हुआ, निफ्टी अपने डे लो से रिकवर होकर ऑलमोस्ट डे हाई के आसपास जाके क्लोज हुआ है। ठीक है, आप देख सकते हो मॉर्निंग में मैंने आपको बताया था कि 18,200 की जो कॉल है वहाँ पे सबसे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट था। सबसे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट होने के बावजूद 18,200 के ऊपर की क्लोजिंग आई है। ये बता रहा है कि अब कहीं ना कहीं जो बुल्स हैं वो ये बिल्कुल चाहते हैं कि निफ्टी नया लाइफ टाइम हाई लगाए लगाए, और ये जितनी जल्दी हो उतना बेटर है। क्यों? क्योंकि जाहिर सी बात है जितना टाइम गुजारेगा, मैंने बोला ना जितना ये टाइम ऊपर की तरफ गुजारेगा उसके चांसेस ब्रेकडाउन होने के बहुत ज़्यादा बढ़ेंगे। तो आज इसमें ब्रेकआउट आता हुआ दिखाई दिया है, खासकर बैंक निफ्टी में भी और निफ्टी के अंदर भी। ठीक है, अब यहाँ पे आप देखोगे 18,200 की कॉल पे करीब 59 लाख का ओपन इंटरेस्ट है और पुट पे कितना है 41 लाख का ओपन इंटरेस्ट। 18,300 की कॉल पे 61 लाख का ओपन इंटरेस्ट है और पुट पे कितना है सिर्फ 7 लाख का ओपन इंटरेस्ट। 18,100 की पुट पे आपको 60 लाख का ओपन इंटरेस्ट पुट साइड पे और कॉल साइड पे 49 लाख का ओपन इंटरेस्ट है। और शॉर्ट कवरिंग के तौर पे देखा जाए तो 18,100 तक शॉर्ट कवरिंग होना स्टार्ट हो गई है। यानी 18,100 के जो कॉल राइटर्स हैं उन्होंने ये एक्सपेक्ट किया है कि अब मार्केट यहाँ से ऊपर ही या तो गैप अप खुलेगा या ऊपर ही मूव करेगा। ठीक है, इतना आपको समझ में आ गया। अब चलते हैं चार्ट पे और चार्ट को देखते हैं। तो यहाँ पे आप देखोगे देखो आधे घंटे का चार्ट लगाया मैंने, ठीक है। सबसे पहली चीज़ आती है डे चार्ट पे। डे चार्ट पे अगर आप थोड़ा सा आप गौर करोगे तो आप इसके लिए कोई ऐसा रेजिस्टेंस नहीं है जो नियर बाय में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो, सिर्फ इसको छोड़ के, जो कि है 18,350 का, ठीक है। 18,350 के ऊपर निकलेगा तो आपको 18,624 तक का टारगेट देखने को मिलेगा। बट हम अभी क्लोज कहाँ हुए हैं यहाँ पे 18,200 पे, तो 18,200 पे हम क्लोज हुए हैं। और जाहिर सी बात है ये जो एक पर्टिकुलर स्विंग बनाया था इसको भी हमने आज ब्रेक करके इसके ऊपर क्लोज हुए हैं, ठीक है। तो ये एक ब्रेकआउट कंफर्मेशन है और ब्रेकआउट कंफर्मेशन में फॉलोइंग बाइंग बहुत स्ट्रांगली आती है। या तो मार्केट अगर फ्लैट खुलता है तो ये भागेगा, और अगर थोड़ा बहुत गैप अप भी खुलता है तो भी इसके भागने के चांसेस बने रहेंगे। तो क्लियर कट अब आपके पास जो ऊपर के टारगेट है वो यही है 18,250 और 250 निकला तो 18,300, 350, ये टारगेट आपके लिए क्लियरली ओपन होते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब इसमें आप स्टॉप लॉस क्या लगा सकते हो वो मान के चलो, वो स्टॉप लॉस है आपका यही 18,070 का। ये स्टॉप लॉस लगा के आप यहाँ पे लॉन्ग में बने रह सकते हो। आप ऑप्शन बाय करते हो, फ्यूचर बाय करते हो, ये आप डिसाइड कर लीजिएगा, ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। हालांकि आप ये भी स्टॉप लॉस लगा सकते हो 18,150 का, क्योंकि अगर 18,150 के नीचे आके ट्रेड करने लग गया तो ये फिर ब्रेकआउट दोबारा से फॉल्स हो सकता है। अदरवाइज़ ये ऊपर की तरफ मूवमेंट देने के लिए अब रेडी है। हाँ, अब मैं एग्री हूँ यहाँ पे कि आपकी market Nifty life time high hit करने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। अभी तक नहीं था बट अब ज़्यादा है, ठीक है। और जब भी मार्केट लाइफ टाइम हिट की तरफ बढ़ता है ना तो थोड़ा सा फास्ट, जैसे जैसे क्लोज जाता जाएगा वैसे वैसे फास्ट मोमेंटम इसमें बनता चला जाएगा। Just like a bank Nifty. Bank Nifty जब अपने near to life time high के पास गया था तो आप देख रहे हो ये कितनी बड़ी कैंडल बनी थी आपकी, उसके बाद गैप अप खुला, लाइफ टाइम हिट हो गया, वहीं से नीचे आ गया। तो क्या है कि अब थोड़ा सा मोमेंटम क्या है, थोड़ा सा फास्ट होता हुआ दिखाई देगा आपको, ठीक है। बैंक निफ्टी के चार्ट में अगर आप देखोगे तो जाहिर सी बात है बैंक निफ्टी के लिए अब जो इंपॉर्टेंट लेवल है वो यही है 41,800। इसके ऊपर जैसे ही निकलेंगे सस्टेन किया तो फिर आपको ज़्यादातर शॉर्ट कवरिंग की मदद से ही आपको 42,000 और 42,500 तक के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। यानी अब एक बड़ा मोमेंटम आ सकता है निफ्टी के अंदर 150 से 200 पॉइंट का और बैंक निफ्टी में 400 से 500 पॉइंट का। ये पॉइंट आप क्लियरली समझ लीजिए, ठीक है। अब ये गैप अप में आएगा या फिर मार्केट के रनिंग में आएगा ये किसी को नहीं पता। अगर गैप अप में यहाँ पे मान लीजिए निफ्टी 18,300 350 ही खुल जाता है तो फिर जाहिर सी बात है फिर आपके पास कुछ करने के लिए रहा नहीं, ठीक है। सेम चीज़ बैंक निफ्टी आपका 42,300 42,400 के आसपास खुल जाता है तो फिर आपके पास कुछ करने के लिए रहा नहीं है, फिर आपको वेट एंड वॉच करना पड़ेगा, ठीक है। ग्लोबल मार्केट की सिचुएशन मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, आप देख सकते हो इंडेक्सेस फ्यूचर्स धीरे धीरे ये करीब डाउ फ्यूचर 150 पॉइंट ऊपर है और नैस्डैक फ्यूचर धीरे धीरे 50 पॉइंट ऊपर हो चुका है। अब यहाँ पे आज जो मुझे एक्सपेक्टेशंस है वो ये है कि जो नैस्डैक है वो अच्छा कामकाज कर सकता है। ठीक है, ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।